बेटा सो जा वरना गब्बर आ जाएगा, ये डायलॉग सभी ने शोले फिल्म में जरूर सुना होगा, लेकिन असल जिंदगी में ऐसा आतंक और खौफ veerappan का था। veerappan दक्षिण भारत के जंगलों का सबसे बड़ा और खूंखार तस्कर था, जिसके ऊपर सैकड़ों लोगों की हत्या, 2000 से ज्यादा हाथियों का शिकार और 140 करोड़ से ज्यादा की चंदन तस्करी का आरोप था। लंबी मूछें और बेखौफ आवाज उसकी पहचान थी। veerappan का डर ऐसा था कि आज भी तमिलनाडु के लोगों के जहन में उसकी दरिंदगी की कहानियां जिंदा हैं। veerappan जब तक जिंदा रहा, दक्षिण की सरकारों के लिए सिरदर्द बना रहा। कर्नाटक के गांव गोपीनाथम में 8 जनवरी 1952 को जन्मे veerappan का असली नाम मुनिस्वामी veerappan था। veerappan केवल खूंखार ही नहीं, दिमाग से भी खेलता था। veerappan साल 1987 में उस समय चर्चा में आया जब उसने दिगंबर नाम के एक वन अधिकारी को अगवा किया था। दरअसल वनों में जब अधिकारी जांच को आते थे तब veerappan और उनकी मुठभेड़ हो जाती थी। veerappan के चर्चा में आने से पहले तमिलनाडु के जंगलों में पुलिस पेट्रोलिंग करती थी। इसके प्रमुख गोपाल कृष्णन हुआ करते थे। गोपाल कृष्णन काफी ताकतवर थे, इसलिए उनके साथ ही उन्हें रैम्बो भी कहा करते थे। इसी बीच साल 1993 में 9 अप्रैल को कोथालपुर गांव में एक पोस्टर पाया जिसने सनसनी मचा दी। दरअसल इसमें veerappan ने रैम्बो के लिए भद्दी भद्दी गालियां लिखी थी और पकड़ने की चुनौती दी थी। रैम्बो भी veerappan के उकसावे में आ गए और उसे पकड़ने निकल पड़े। इसके बाद बीच में उनकी जीप खराब हो गई, जिसके कारण उन्होंने रास्ते में तैनात पुलिस की वैन ले ली और 15 मुखबिरों, 2 वन गार्ड और 4 पुलिस वालों के साथ निकल पड़े। veerappan को इसकी भनक लग गई और उसने रास्ते में बारूद बिछा दिया। जैसे ही बस पहुंची, एक बड़ा धमाका हुआ और सभी लोग मारे गए। एक बार वन अधिकारी पी श्रीनिवास ने veerappan को पकड़कर गिरफ्तार कर लिया था, लेकिन veerappan इतना चालाक था कि वो तब भी बच निकला। उसने सुरक्षा कर्मियों से सिर में दर्द की बात कही और तेल मंगवाया। इसके बाद उसने वो तेल सिर की जगह हाथों में लगाया और कुछ ही मिनटों में उसने अपने हाथ हथकड़ियों से बाहर निकाले और भाग निकला। veerappan ने श्रीनिवास से अपनी गिरफ्तारी का बदला भी लिया। veerappan ने श्रीनिवास को मारने के लिए अपने छोटे भाई अर्जुनन को साथ में लिया और एक चाल चली। जैसे ही श्रीनिवास अर्जुनन के संपर्क में आए, अर्जुनन ने उन्हें veerappan के सरेंडर करने की बात कही। हालांकि ये सब veerappan की चाल थी। इसके बाद veerappan को जैसे ही श्रीनिवास पकड़ने आए, उसने गोली मारकर उनकी हत्या कर दी। श्रीनिवास की हत्या करने के बाद भी veerappan का दिल नहीं भरा। उसने इसके बाद अधिकारी का सिर काटा और घर ले गया। इसके बाद उसके गैंग ने श्रीनिवास के कटे सिर से फुटबॉल भी खेला।
साल 2000 में दक्षिण भारत के मशहूर फिल्म अभिनेता राजकुमार का भी पाला डाकू veerappan से पड़ा। veerappan ने राजकुमार का अपहरण कर लिया और उन्हें 100 दिनों तक अपने पास रखा। इस दौरान उसने तमिलनाडु और कर्नाटक दोनों ही सरकारों को घुटने पर ला दिया और अपनी कई बातें मनवाई। veerappan इतना दरिंदा था कि उसने खुद को बचाने के लिए अपनी नवजात बेटी तक की बलि चढ़ा दी थी। साल 1993 में veerappan को एक लड़की पैदा हुई थी। उस समय इस तस्कर का गैंग बड़ा नहीं था और इसलिए वो थोड़ा डरता था। बच्ची जब रोती तो veerappan और डरता, क्योंकि बच्चे के रोने की आवाज़ 110 डेसिबल के आसपास होती है, जो बिजली कड़कने की आवाज़ से सिर्फ 10 डेसिबल कम होती है। एक बार veerappan को उसकी बेटी ने रोने की वजह से मुसीबत में फंसा दिया था, इसलिए उसने अपनी बच्ची की आवाज़ को हमेशा के लिए बंद कर दिया। 1993 में कर्नाटक एसटीएफ को मारी माडुवू में एक समतल जमीन के नीचे खड्डे में नवजात बच्ची का शव मिला था। veerappan के खात्मे के लिए मुख्यमंत्री जयललिता ने तमिलनाडु स्पेशल टास्क फोर्स का गठन किया। veerappan को मारने के लिए विजय कुमार एसटीएफ के चीफ बने। 18 अक्टूबर 2004 को एसटीएफ को भनक लगी कि veerappan आंख का इलाज कराने के लिए जंगल से बाहर आ रहा है। इसके बाद एसटीएफ ने चाल चलते हुए veerappan के लिए एक एम्बुलेंस का इंतजाम किया। योजना के तहत एम्बुलेंस में veerappan आकर बैठ गया। एम्बुलेंस को एसटीएफ का ही आदमी चला रहा था। योजना के अनुसार ड्राइवर तय स्थान पर एम्बुलेंस छोड़कर भाग गया। यहाँ पहले से मौजूद एसटीएफ के जवान घात लगाए बैठे थे और उन्होंने AK-47 से फायरिंग कर 20 मिनट के अंदर veerappan का खात्मा कर दिया। तो दोस्तों, भारत के सबसे खूंखार डाकू veerappan के बारे में यह थी कुछ रोचक जानकारी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।